हर एक प्राणी के भीतर जो आत्मा है वो भगवानी है, तो सारे एक तरह देखा जाए, तो सब भगवान की अवतार हैं, भगवान की अंश हैं, पर अंशी हैं, हम अंश हैं, भगवान नहीं हैं बगवान अनेक अवतार लेते हैं किसी ना किसी रूप में और इतिहास में कितने अवतार तो ऐसे बगवान के जिनके बारे में कभी लिखा ही नहीं गया पर फिर भी बगवान ने वो अवतार लिए अब भगवान के चौबीस अवतार में भगवान कहीं कोकर बने ऐसा तो नहीं लिखा पर ज्ञान देव जी ने उस कुत्ते में भगवान को देखा और कुत्ते में उनको भगवान दिग गय भगवान ने दर्शन भी दे दिया क्यांदेवजी की जीवन में कथा आती है भोजन करने बैठे रोटी गाने बैठे तो कुत्ता आ गया कुत्ता रोटी लेके भाग गया अब रोटी लेके भागा अब भगवान के जो भक्तोते उनका देखने का नजरिया कुछ और होता है संसार वालों का कुछ होता है संसार वालों के लिए घर से कोई कुतना रोती लेके बख जया तो उसका ले-ले-लेके डंडा उसकी तंक तोड़ देंगे खुम मारेंगे क्यों क्यों कोई खू-घुत्त Mohammad थाली में से रोटी ले गया पर भगवान के भक्त का देखने का नजरिया कुछ और है ग्यान देव जी ने देखा कुता रोटी ले करके जा रहा तो उन्हों मारा नहीं हसने लगे ए वहाँ प्रभू बड़ी निराली लीला है आपकी बड़ी गजब लीला करते हो अरे रोटी खानी थी थी तो हमको बता देते हम ढंक से खिला देते लेकर भागने की प्रभू क्या जरूत है और चलो कोई बात नहीं लेकर भागे तो वो भी सूखी रोटी लेकर बाग एक कम से कम ने घीतों लगवा ले जाते हमको पतो होती कि आग खाओगे तो हमने घी लगा देते चलो कोई बात ने तो कुत्ता रोटी लेके भागा और जिए ग्यान देव जी उसके पीछे पीछे घी की कटोरी लेके भागेगी प्रभू रुख जाओ घी लगा ले जाओ और देखो जैसे ग्यान देव जी ने उस कुत्ते में भगवान को होने का अनुबव किया तो भगवान देवी का हम थोड़ी न पीछे रहेंगे अगर इसने देखी लिया तो लो भगवान भी कुत्ते में से प्रगट हो करके ग्यान देव जी को दर्शन देते हैं अब कुत्ता भगवान का अवतार ये कहां चोवीस अवतारों में लिखा पर भगवान समय समय पर किसी ना किसी रूप में लीला करते हैं कभी भी आ सकते हो, कहीं भी आ सकते हो जीव समझता नहीं है, उनको लगता है कोई भगवान अलग से ही कोई स्वरूप लेके प्रगट होंगे पर ऐसा नहीं है यह वो ही वाली बात है कि एक आदमी था उसके घर के आसपस गाउं में बाड़ा गई पानी में पूरा घर डूबने लगा गाउं डूबने लगा अब भगवान का वैसे तो भक्त था भगवान पर बड़ा बरोसा करता था उसने की कता में सुना था तुम भगवान पर बरोसा करो भगवान बचाने आएंगे तो वो भी एकदम जिद पर अड़ गया लब भगवान आएंगे मुझे बचाने वो बचाएंगे तभी जाओंगा अब बाड़ आ रही थी एक नाव वाला आया नाव वाले ने का भाई साब आजाओ नाव में बेढ़ जाओ डूब जाओगे बोले ना भगवान आएंगे मैं तो तभी जाओंगा तो चला गया नावाला फिर वो रेस्क्यू वाले आते हैं उपर हेलिकोप्टर से रसी फैकते हैं उन्होंने भेकी बोले या आजाओ रसी पकड़ लो या रसी पकड़ लो टमारे बचाने से नहीं हो तो भगवान ही आएगा तभी बचाओंगा एक आदमी आया उसने हाथ दिया ओले या आजाओ हाथ पकड़ लो हमारा डूब जागो भगवान आए तभी जाओंगा ऐसे करते करते डूब गया अमरत्यू के बाद गया उपर तो जाकर के एकदम गुस्से में था अमराज जी ने का प्रभु एक बड़ा नाराज हुआ भगताया है आपका आपसे हिसाब किताब मंग रहा है भगवान ने का बेजो इसको तो भीजा बगवान ने का काई को नाराज है हमने सुना था तुम कहते हो कि जो मेरे आश्रित होता मैं उसे बचा लेता हूँ मैंने कितना कहा था कि आप आओगे तभी मैं बचूँगा तभी मैं वहां से बाहर निकलूँगा आप आए ही नहीं बचाने के लिए तो भगवान ने मुस्कुरा के का रे पगले वो जो नाव चलाने वाला वो जो जाच चलाने वाला वो जो हात दे रहा था तुझे पकड़ करके पानी से निकाल रहा था वो क्या तेरे बाप ने बेजा था वो सब कहां से आये थे अरे मैं ही तो रूप बदल करके तुझे बचाने आये ता तुझे नहीं पहचान पाया तो मेरी क्या गलती है अब बचाने के लिए तुझे आऊंगा तो वहाँ थोड़ी न मोर मुकुट पहन करके आऊंगा अब पानी में बचाने के लिए तो नाविक बनके आना पड़ेगा न तुझे न पहचान पाये तो तेरी भूल है बात बड़ी सच्ची है कि भगवान कभी न कभी कही न कहीं जब भी लगता है कि हम डूब रहे हम फिसल रहे हैं तो वो जो मदद का हाथ आगे बढ़कर के आता न वो और कोई नहीं होता वो भगवान ही होते हैं वो किसी माध्यम से आगे बढ़कर के मदद करने के लिए आते हैं और हम चूख जाते हमको लगता अच्छा इसने मदद करी, इसने हमारे पैसों की मदद करी, अरे उसने का खाक करी, वो कहां से लाया था, उसके माध्यम से भगवान ने मदद करवाई हमारी, मदद करने वाले भगवान ही थे, रूप इसका दे दिया, तो बस इतना समझ लो कि सारे संसार में जगत में बचाने वाले शीठा कुर्जी हैं.